नमस्कार विद्यार्थियों, मैं रतन कुमार जागावत, व्याख्याता हिंदी, Krishna Vidya Mandir senior secondary school Sikar. विद्यार्थियों, जैसा आप जानते हो, आज STSE का जो पेपर हुआ है, उस पेपर में सबसे पहले जो हिंदी का पेपर हुआ है उसका सॉल्यूशन आज हम इस वीडियो के माध्यम से देखने जा रहे हैं। तो आशा करता हूं आप इसमें जो उत्तर हैं उनको हम जिस प्रकार से एक्सप्लेन करने या समझाने का प्रयास करेंगे उसको समझने का आप पूर्ण रूप से ध्यान देकर के प्रयास करेंगे। देखिए, पहला प्रश्न है, कुल 40 प्रश्न इस पेपर में अपने आए हैं हिंदी पर आधारित, और वो लगभग हैं वो हिंदी व्याकरण पर आधारित हैं। साथ ही कुछ जो लेखक हैं उनकी रचनाओं के नाम भी इसमें दिए गए हैं। जैसे पहला प्रश्न है, निम्नांकित में से भाववाचक संज्ञा रूप है। संज्ञा तीन प्रकार की, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक। तो इनमें उत्तर होगा खेलना, भीतर, निकट। इनमें भाववाचक संज्ञा शब्द है भक्ति। भक्त व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगी और उसका भाववाचक कौन सा शब्द हो जाएगा? भक्ति शब्द हो जाएगा। ये ध्यान रखना है। कई बार अपन देखते हैं जैसे खेल शब्द है तो खेल को भी भाववाचक रूप में देखने लग जाते हैं, लेकिन यहां पर अपना जो आंसर होगा, अपना जो उत्तर होगा वो कौन सा होगा? भक्ति। पहले प्रश्न का उत्तर हुआ अपने पास में भक्ति, जो कि भाववाचक संज्ञा है। अब देखिए दूसरा प्रश्न है, व्यक्तिगत शब्द की जातिवाचक संज्ञा क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा जब किसी व्यक्ति विशेष का भाव मालूम हो। जातिवाचक संज्ञा जब कोई शब्द किसी समान गुण, आकृति, रूप, प्रकार के आधार पर एक समूह का बोध कराए तो वहां हो जाता है जातिवाचक शब्द। देखो यह है अभिव्यक्ति, कटुक्ति, व्यक्ति और स्वीकृति। अपने पास शब्द है व्यक्तिगत और इसका जातिवाचक हो गया व्यक्ति। इस व्यक्ति शब्द में सारे व्यक्ति सम्मिलित हो जाते हैं। व्यक्ति का मतलब सारे आदमी, जैसे अपन बोले कि स्त्री तो सारी स्त्री इसमें आ जाती है, कुत्ता वफादार होता है तो सारे कुत्ते उसमें आ जाते हैं। इस प्रकार से ये व्यक्तिवाचक जो शब्द है उससे उत्तर बना है व्यक्तिवाचक, व्यक्तिगत शब्द से व्यक्ति। अब देखते हैं अपन तीसरा प्रश्न है अपना, संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द कहलाते हैं। साधारण उत्तर है, संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द होते हैं सर्वनाम। सर्वनाम का मतलब होता है सबका नाम, वो शब्द जो सबकी जगह अपन काम में ले सके। अपन कहें यह है, वह है। अब यह शब्द से अपन इस बोर्ड को भी संबोधित कर सकते हैं, आदमी को भी संबोधित कर सकते हैं, तो वो उत्तर होता है सर्वनाम। तीसरा अपना प्रश्न है, संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द कहलाते हैं सर्वनाम शब्द। बहुत ही साधारण प्रश्न है। आगे वाला प्रश्न देखिए अब, जो सो, सोएगा सो खोएगा, पंक्ति में सर्वनाम का कौन सा भेद है? सर्वनाम के रूप अपन ने पढ़े हैं, अनिश्चयवाचक इसमें नहीं है, निश्चयवाचक इसमें नहीं है, पुरुषवाचक इसमें नहीं है, इसमें है संबंधवाचक। परिभाषा होती है ना कि वे शब्द जो दो बातों को जोड़ने वाले, दो बातों में आपस में संबंध प्रकट करने वाले जो शब्द होते हैं वे कौन से सर्वनाम कहलाते हैं? संबंधवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जो परिश्रम करेगा वो सफल होगा, जितना गुड़ डालोगे उतना मीठा होगा, ये संबंधवाचक सर्वनाम शब्द कहलाता है। अब अपन देखते हैं पांच नंबर का अपना जो प्रश्न है वो है, नीला आकाश मन को आकर्षित करता है, वाक्य में रेखांकित शब्द में विशेषण है। आकाश है और आकाश का विशेषण क्या है? नीला शब्द विशेषण है। अब विशेषण है कौन सा? व्यक्तिवाचक विशेषण नहीं है, संकेतवाचक विशेषण भी नहीं है, परिमाणवाचक विशेषण भी नहीं है और गुणवाचक विशेषण है। अपने प्रश्न का उत्तर क्या हो गया? गुणवाचक विशेषण। नीला आकाश शब्द में गुणवाचक विशेषण है, आकाश के गुण की विशेषता यहां पर प्रकट की जा रही है। अब देखते हैं आगे वाला प्रश्न है अपने पास में छह नंबर का प्रश्न, विशेषण की कितनी अवस्थाएं होती हैं? तो बालकों विशेषण की तीन अवस्थाएं होती है, एक होती है मूलावस्था, दूसरी होती है उत्तरावस्था और तीसरी होती है उत्तमावस्था। मूलावस्था, उत्तरावस्था और उत्तमावस्था विशेषण की तीन अवस्थाएं होती है। अपने छठवें नंबर के प्रश्न का उत्तर है। सातवां प्रश्न है अपने पास में, निम्नांकित में से पूर्वकालिक क्रिया का वाक्य कौन सा है? पूर्वकालिक शब्द है ये, पेपर में पूर्णकालिक शब्द छपा है लेकिन अपन इसको पूर्वकालिक मान करके हल करेंगे। जो क्रिया पहले घटित हो चुकी होती है उसको पूर्वकालिक क्रिया बोला जाता है। जैसे इसमें पहला है वह पढ़कर सो गया, पहला ही सही उत्तर है इसका, वह पढ़कर सो गया। तो पढ़ना पहले क्रिया है, सोने की क्रिया बाद की है, जो क्रिया पहले घटित हुई वो क्रिया है यहां पर पढ़ना, तो वह पढ़कर सो गया, इसमें पूर्वकालिक क्रिया है। आगे वाला प्रश्न देखो, अपने आठवें नंबर का प्रश्न है, सकर्मक क्रिया के मुख्यतः कितने उपभेद होते हैं? तो सकर्मक के दो उपभेद होते हैं, एक एक कर्मक और एक द्विकर्मक। एक कर्मक और द्विकर्मक। सकर्मक क्रिया के ये दो भेद होते हैं, एक में एक कर्म होता है और एक में दो कर्म एक साथ घटित होते हैं। कई बार आप ये सोचते हुए दो कर्म कैसे हो सकते हैं जबकि क्रिया तो एक ही होती है, दो कर्मों पर क्रिया का प्रभाव किस प्रकार से पड़ सकता है। जैसे अपन उदाहरण देखते हैं कि माता बच्चे को दूध पिलाती है, दूध को पिलाती है, बच्चे को पिलाती है। अध्यापक छात्रों को भूगोल पढ़ाते हैं, भूगोल को पढ़ाते हैं, छात्रों को पढ़ाते हैं, तो दो कर्म आ गए इसमें। ऐसी जो क्रिया होती है उसको द्विकर्मक क्रिया के नाम से जाना जाता है। तो इसका सकर्मक क्रिया के मुख्य कितने उपभेद होते हैं? उत्तर क्या हुआ अपने पास में? दो। समझ गए? तीन नंबर का जो है विकल्प, ये इसका उत्तर होगा। अब देखो अपने नौवां प्रश्न है, आज कक्षा नौ की परीक्षा है, दिए गए वाक्य में रेखांकित शब्द में अव्यय है, अव्यय जो वे नहीं होता है, तो कौन सा अव्यय है? आज समय दिया हुआ है, इसमें समय दिया हुआ है, काल दिया हुआ है, इसलिए अव्यय कौन सा हो जाएगा इसमें? कालवाचक अव्यय। अव्यय कौन सा हो जाएगा? कालवाचक अव्यय। समझ गए? ये अपना नौवां प्रश्न का उत्तर है। दूसरा विकल्प इसका रहेगा। फिर देखो दसवां प्रश्न है अपने पास में, निम्नांकित शब्दों में से विस्मयादि बोधक अव्यय, वे अव्यय शब्द जिनसे विस्मय, हर्ष, शोक, दुख, पीड़ा आदि का बोध हो, वो विस्मयादि बोधक अव्यय कहलाते हैं। तो इनमें विस्मयादि बोधक कौन सा है? मानो नहीं है, यहां नहीं है, समय लेकिन नहीं है, धन्यवाद शब्द है। अपन धन्यवाद शब्द का जो प्रयोग करते हैं तो उसमें धन्यवाद, इसके पीछे कोई न कोई बात जरूर होती है, कोई प्रसंग होता है जिसके आधार पर अपन इसका प्रयोग करते हैं। तो इसमें है धन्यवाद। अव्यय शब्द कौन सा हुआ? विस्मयादि बोधक अव्यय कौन सा हुआ? धन्यवाद शब्द इसमें हो गया। दसवें प्रश्न का उत्तर है धन्यवाद। अब देखते हैं आगे का प्रश्न है, ग्यारहवां प्रश्न अपने पास में है, निम्नांकित में से उपसर्ग युक्त शब्द है। उपसर्ग वे शब्दांश जो किसी शब्द के पहले जुड़कर उसके रूप और उसके अर्थ में परिवर्तन उत्पन्न कर देते हैं, उनको उपसर्ग बोला जाता है। तो इसमें देखिए पहला है विभाग, ये पहला ही इसका उत्तर है, इसमें वि उपसर्ग है, भाग मूल शब्द है, वि इसमें उपसर्ग है, बचत में नहीं है, मिठास में नहीं है, बुद्धिमान में नहीं है। तो ग्यारहवें का जो अपना प्रश्न का उत्तर है वो होगा इसमें विभाग, इसमें भी उपसर्ग है। आगे का प्रश्न देखो, परहित शब्द में पर उपसर्ग का अर्थ है, पर का शाब्दिक अर्थ ही अपन समझ, पर का मतलब होता है दूसरा, अन्य, तो इसमें आपका, सबका, दूसरा, ये तीसरा विकल्प इसका सही उत्तर है। परहित शब्द में जो पर है वो उपसर्ग है, जिसका मतलब होता है दूसरा, अन्य, अदर पर्सन। आगे का प्रश्न देखते हैं, तेरहवां प्रश्न अपने पास में है, पारंपरिक शब्द में प्रत्यय है। जैसे अभी अपन ने उपसर्ग की परिभाषा देखी थी कि किसी शब्द के पहले जुड़कर जो शब्दांश उसके अर्थ या रूप में परिवर्तन उत्पन्न कर देता है, उसी प्रकार से वो शब्दांश जो किसी शब्द के अंत में जुड़कर के उसके रूप और अर्थ में परिवर्तन उत्पन्न कर देता है वो प्रत्यय कहलाता है। अब यहां पर देखो, पारंपरिक शब्द में कौन सा, तो एक प्रत्यय है, परंपरा मूल शब्द है और एक इसमें प्रत्यय है। चार नंबर का विकल्प इसका सही उत्तर है। चौथा जो विकल्प है वो इसका सही उत्तर है, पारंपरिक शब्द में एक प्रत्यय लगा हुआ है। अब देखो चौदहवां प्रश्न है, गम शब्द में प्रत्यय का कौन सा प्रकार है? गम शब्द में प्रत्यय का कौन सा प्रकार है? कौन सा है इसमें, क्या ले, भाववाचक। इसमें भाववाचक तद्वित प्रत्यय है। गम जो शब्द है इसमें प्रत्यय का भाववाचक तद्वित प्रत्यय है, ये इसका उत्तर होगा। पंद्रहवां प्रश्न देखो, नंदन शब्द निम्न में से किसका पर्यायवाची शब्द है? नंदन का शाब्दिक अर्थ होता है पुत्र, जैसे नंद नंदन कृष्ण के लिए आता है ना कि नंद का बेटा कृष्ण, तो इसमें जो उत्तर है वो तीसरा विकल्प इसका उत्तर होगा पुत्र। नंदन का मतलब पुत्र। आगे वाला प्रश्न देखो अपने सोलहवां प्रश्न है, देवता शब्द का निम्नांकित में से पर्यायवाची शब्द है। निर्झर का मतलब झरना होता है, निर्जन का मतलब सुनसान होता है, निर्जर, जर का मतलब होता है बुढ़ापा, समझ गए। और निर्जर जिसका बुढ़ापा नहीं आता है कि बुढ़ापे के आगे की जो स्थान होता होता है मृत्यु, तो देवता तो सदैव जीवित रहते हैं, इसलिए निर्जर का अर्थ होता है देवता, निर्बल का मतलब कमजोर होता है। तो अपना जो सोलहवां प्रश्न है, देवता शब्द का निम्नांकित में से पर्यायवाची शब्द है, उसका उत्तर होगा निर्जर। निर्जर का मतलब होता है देवता। सतवां प्रश्न देखो, सत्रह नंबर का, राग शब्द का विलोम शब्द है। राग का मतलब होता है स्नेह होना, प्रेम होना, तो प्रेम तो इसका अर्थ ही है, ममता वही अर्थ है, स्नेह वही अर्थ है। द्वेष, राग शब्द का विलोम शब्द कौन सा होगा? द्वेष। चौथा नंबर का जो विकल्प है वो इसका सही उत्तर है। अब देखो आगे देखते हैं अपन, सत्रह प्रश्न अपन ने देख लिए। अठारहवां प्रश्न है, आदर शब्द में कौन सा उपसर्ग लगाया जाए जिससे उसका अर्थ अपमान बन जाए? आदर का मतलब सम्मान करना, तो इसमें निर उपसर्ग है, निर मानी बिना, शाब्दिक अर्थ होता है बिना, के बिना। निरादर, निर लगने से आदर का अर्थ क्या हो जाएगा, शब्द क्या हो जाएगा? निरादर।
अठारहवें जो प्रश्न है, आदर शब्द में कौन सा उपसर्ग लगाया जाए जिससे उसका अर्थ अपमान बन जाए, तो निरादर का शाब्दिक अर्थ हो जाता है अपमान या बेइज्जती हो जाना। इसमें दूसरा विकल्प इसका सही उत्तर है। अब देखो उन्नीसवां प्रश्न अपन देखेंगे, आधि व्याधि श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द युग्म का सही उत्तर विकल्प है। आधि और व्याधि दो प्रकार के कष्ट माने जाते हैं आदमी के लिए, शारीरिक और मानसिक। तो आधि का मतलब होता है मानसिक कष्ट और व्याधि का मतलब होता है शारीरिक कष्ट। तो ये जो उन्नीसवां प्रश्न है, इसका दो नंबर का जो विकल्प है वो अपने उत्तर रहेगा। आधि का मतलब मानसिक पीड़ा और व्याधि का मतलब शारीरिक पीड़ा। उन्नीस प्रश्न अपने हो गए। देखते हैं अब बीसवां प्रश्न जो है उसमें कृपण और कृपाण श्रुति सम भिन्नार्थक, ये श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द होते हैं, ये शब्द जो सुनने में तो एक से लगते हैं लेकिन दरअसल में उनका अर्थ है वो भिन्न भिन्न होता है। उनको श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द या समोच्चरित भिन्नार्थक शब्द भी कहते हैं कि उच्चारण एक सा लगता है लेकिन उनका जो अर्थ है वो भिन्न भिन्न होता है। कृपण और कृपाण, कृपण और कृपाण श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द युग्म का सही उत्तर विकल्प है। तो कृपण कहते हैं कंजूस को और कृपाण कहते हैं तलवार को। ये तीन नंबर का जो विकल्प है ये इसका सही उत्तर है, कंजूस और तलवार, कृपण और कृपाण, ये इसका सही उत्तर होगा। अब देखते हैं इक्कीसवें नंबर का प्रश्न है, उच्छ्वास शब्द का संधि विच्छेद होगा। उत धन श्वास, ये इसका सही उत्तर है। व्यंजन संधि है ये, उत धन श्वास। इसमें जब संधि होगा तो ये स है इसका तो छह बन जाएगा और इस तय का आधा छह बन जाएगा। व्यंजन संधि के नियमों के अंतर्गत इक्कीसवां प्रश्न है अपना, उच्छ्वास शब्द का सही संधि विच्छेद होगा उत धन श्वास। इक्कीस नंबर के प्रश्न हो गए। अब देखो बाईसवां प्रश्न है अपने पास में, पितृ धन आज्ञा शब्द का संधि रूप होगा। पिता की आज्ञा, तो पहले पिताज्ञा अशुद्ध है, पित्राज्ञा पितुआज्ञा भी नहीं, ये दो नंबर का विकल्प इसका सही उत्तर है, पित्राज्ञा, पितृ धन आज्ञा, पिताजी की आज्ञा। तो दो नंबर का विकल्प बाईसवें प्रश्न का सही उत्तर है। तेईसवां प्रश्न है, अंबूर्मी शब्द में संधि है। अंबु धन ऊर्मी, दोनों मात्रा उ, दोनों में बड़ाऊ और बड़ाऊ, बड़ाऊ बड़ाऊ बराबर बड़ाऊ, बड़े उ से बड़े उ, बड़ाऊ मिलता है तो परिणाम क्या होता है बड़ाऊ। और यह होता है स्वर संधि का भाग है दीर्घ संधि। स्वर संधि के अंतर्गत दीर्घ संधि है अंबूर्मी, अंबूर्मी शब्द में, समझ गए, अंबूर्मी शब्द में दीर्घ संधि है। तो तेईसवें नंबर के प्रश्न का जो सही विकल्प है, उत्तर है, वो होगा तीन नंबर का विकल्प दीर्घ संधि।
अब देखो आगे तेईस प्रश्न अपन ने देख लिए। चौबीसवां प्रश्न है, समास विग्रह करने पर और या अथवा तथा एवं आदि शब्द किस समास में लगते हैं? और अथवा या, जब दोनों बराबर के होते हैं, समास के जो दोनों भाग होते हैं दोनों बराबर के होते हैं, तो वहां पर द्वंद्व समास होता है। ये जो प्रश्न है चौबीसवां, इसका उत्तर होगा द्वंद्व समास। जब समास के दोनों जो भाग हैं वो बराबर होते हैं या कई बार एक दूसरे के विलोम होते हैं और उनका वि, समास विग्रह करने पर और अथवा या जैसा इसमें बताया गया वैसे शब्द जब प्रकट होते हैं तो वहां पर द्वंद्व समास होता है। चौबीस प्रश्न अपन ने हल कर लिए। चौबीसवां देखा अपन ने, समास विग्रह करने पर और या अथवा तथा एवं आदि शब्द की समास में लगते हैं, विग्रह करने पर बीच में आते हैं तो ये वो होता है द्वंद्व समास। द्वंद्व का शाब्दिक अर्थ होता है संघर्ष, और संघर्ष हमेशा बराबर वालों में होता है। अब देखो पच्चीसवां प्रश्न है बालको, निम्नांकित शब्दों में से बहुव्रीहि समास है। बहुव्रीहि समास कौन सा? जिसमें दोनों पदों का अर्थ गौण हो जाता है और तीसरा पद प्रधान हो जाता है, वो बहुव्रीहि समास होता है। इसमें देखो सत सही संख्यावाचक है, द्विगु हो गया, बेखबर उपसर्ग प्रत्यय उपसर्ग लग गया, और महापुरुष ये अलग। घनश्याम शब्द है, घन श्याम काला बादल, लेकिन इसका अर्थ अलग से ही प्रकट हो जाता है दोनों का ही। घनश्याम का मतलब अपन कृष्ण भगवान से लगा देते हैं, तो ये जो घनश्याम शब्द है ये बहुव्रीहि समास है, जिसमें दोनों पदों का अर्थ गौण और तीसरा पद प्रधान हो जाता है। आगे का प्रश्न देखो अपने छब्बीसवां है, राह खर्च शब्द का समास विग्रह है। राह के लिए खर्च, रास्ते के लिए खर्चा, दो नंबर का विकल्प इसका सही उत्तर है। राह खर्च का मतलब राह के लिए खर्च। अब देखो सत्ताईसवां प्रश्न है बालको, सरल वाक्य में उद्देश्य व विधेय की संख्या कितनी कितनी होती है? तो सरल वाक्य में एक उद्देश्य होता है और एक विधेय होता है। सरल वाक्य में एक कर्ता होता है और एक क्रिया या पूरक शब्द होते हैं, वो सरल वाक्य होता है। उत्तर है एक उद्देश्य और एक विधेय, ये पहला है इसमें। सरल वाक्य में एक उद्देश्य होता है और एक विधेय होता है, तो पहला विकल्प इसका सही उत्तर है। अब देखो अट्ठाईसवां प्रश्न है, संयुक्त वाक्य के लिए कौन सा कथन सही है? संयुक्त वाक्य की परिभाषा आ जाएगी इसमें। संयुक्त वाक्य में दो या दो से अधिक साधारण वाक्य किसी संयोजक शब्द से जुड़े होते हैं। समानाधिकरण उपवाक्य होते हैं या साधारण वाक्य होते हैं और दोनों को किसी संयोजक के द्वारा जोड़ दिया जाता है, वह संयुक्त वाक्य कहलाता है। अब देखो उनतीसवें नंबर का प्रश्न है अपने, कम लाभ या कम कीमत पर बेच देना अर्थ वाला मुहावरा है। अपन वाक्य में प्रयोग करते हैं ना, औने पौने करना, औने पौने करना मतलब थोड़े रुपए में किसी चीज को बेच देना, कम लाभ या कम कीमत पर बेच देना, यह मुहावरा है जिसका प्रयोग यहां पर अर्थ बताया गया है। तीसवें नंबर का अपना प्रश्न है, चूना लगाना मुहावरे का अर्थ है। साधारण भाषा में अपन काम ले चूना लगाना नुकसान कर देना, घाटा लगा देना, तो इसमें देखो पान लगाना नहीं है, कायरता दिखाना नहीं है, नुकसान करना। ये जो तीन नंबर का विकल्प है ये इसका सही उत्तर है, चूना लगाना नुकसान कर देना। इकतीसवां प्रश्न है, बिना परिश्रम दूसरों के सहारे जीने का निरर्थक प्रयास करना अर्थ वाली लोकोक्ति है। खुद परिश्रम न करे दूसरे पर आधारित करत करत अभ्यास के ये भी नहीं है, कंगाली में आटा गीला भी नहीं है। उधार का खाना फूस का तापना, उधार लेकर के काम चलाना और जो भी कोई लकड़ी वगैरह मिल जाती है फालतू का उसको जला करके ताप कर लेना, सर्दी को दूर कर देना। तो इकतीसवें प्रश्न का जो सही उत्तर विकल्प है वो होगा दो नंबर का, उधार का खाना और फूस का तापना। अब देखते हैं बत्तीसवें नंबर का अपना जो प्रश्न है, छछूंदर के सिर में चमेली का तेल लोकोक्ति है और इसका अर्थ होता है, पहला संसार में किसी के अभाव में किसी का कार्य नहीं रुकता, गलत है। कुपात्र द्वारा श्रेष्ठ वस्तु का उपभोग करना, यह तीसरा विकल्प इसका सही उत्तर है। अयोग्य आदमी हो, कुपात्र हो, लेकिन उसको कोई कीमती वस्तु मिल जाए और वो उसका उपभोग करे तो ये लोकोक्ति चरितार्थ होती है, छछूंदर के सिर में चमेली का तेल। अब देखते हैं तैतीसवें नंबर का अपना जो प्रश्न है बालको, पत्र लेखन हेतु निम्नांकित में से कौन सा कथन असंगत है? उल्टा है प्रश्न, ध्यान से, कई बार इसको अपन पढ़ नहीं पाते। संगत नहीं असंगत, कि कौन सी बात है जो गलत है। विराम चिन्हों का उचित प्रयोग सही है, लिखावट सुंदर स्पष्ट सही है, वर्तनीगत त्रुटियों सहित पत्र लिखना चाहिए, त्रुटि मानी गलतियां, कि गलतियों का प्रयोग थोड़ी किया जाना चाहिए। तो प्रश्न उल्टा पूछा गया है, कई बार अपन इसको पढ़ नहीं पाते और इसका उत्तर है वो गलत कर देते हैं कि वर्तनीगत त्रुटियों से सहित पत्र लिखना चाहिए, नहीं लिखना चाहिए, बात असंगत है, तर्क संगत बात नहीं है। अब देखो चौंतीसवां प्रश्न है, चिरंजीवी संबोधन पत्र लेखन में किसके लिए किया जाता है? चिरंजीवी अपने से छोटे के लिए। अपन शादी विवाह में देखो कार्ड से पता ये ची शब्द होता है, इसका मतलब होता है चिरंजीव, दीर्घ आयु होने वाला। तो चिरंजीवी अपने से छोटे के लिए संबोधन में प्रयुक्त करते हैं अपन पत्र में, हम उम्र व्यक्ति के लिए नहीं, अपने से छोटू को पत्र लिखते समय। यह उत्तर सही है इसका। चिरंजीवी शब्द का पत्र में प्रयोग अपने से छोटू को पत्र लिखते समय किया जाता है। चौंतीसवें का उत्तर हो गया। अब देखते हैं पैंतीसवें नंबर का अपना जो प्रश्न है वो, जानवरों में गधे को समझा जाता है। ये पाठ है अपने दो बैलों की कथा, नवी हिंदी में जो पाठ है उसमें से लिया गया है। अत्यंत बलशाली नहीं, अत्यंत बुद्धिहीन, अत्यंत बुद्धिहीन, ये शब्द उत्तर है इसका। दो नंबर, अत्यंत बुद्धिहीन गधे के लिए उस पाठ में प्रयोग किया गया था, तो ये उत्तर इसमें मान्य होगा, सही उत्तर होगा अपना।
छत्तीसवां प्रश्न है, राम वृक्ष बेनीपुरी की निम्नांकित में से कौन सी कृतियों में से कौन सी कृति, ये क्रय शब्द है यहां पर कह, कृति उपन्यास विधा में लिखित है, उपन्यास के रूप में कौन सी रचना लिखी गई है? तो इनकी है, देखो किताब में देखना पड़ेगा, पतितों के देश में, पतितों के देश में इनकी जो रचना है वो उपन्यास के तरीके से लिखी गई है। तो छत्तीसवें प्रश्न का उत्तर होगा पतितों के देश में। सैंतीसवें नंबर का प्रश्न है, युमथांग का अर्थ है, युमथांग घाटियां के लिए आया है, अपने दसवीं में पाठ भी है इसका, यात्रा वृत्तांत है एक, जब यात्रा वृत्तांत है नोरगीर ऐसा वो पाठ है ना उसमें, तो उसमें ये घाटियों शब्द के लिए युमथांग शब्द का प्रयोग हुआ है। अब देखिए अड़तीसवें नंबर का अपना प्रश्न है, हारिल पक्षी की विशेषता क्या है? हारिल नाम का पक्षी होता है जो लकड़ी के सहारे जीता है, अपने पैरों में लकड़ी को पकड़े रहता है, रात को सोता है तो भी उल्टा लटक जाता है पैरों के सहारे और पूरी रात निकाल देता है, मतलब उसका जीवन का आधार लकड़ी है। अपने पैरों में सदैव एक लकड़ी पकड़े रखता है जिसे छोड़ता नहीं है। तो इसका उत्तर होगा दूसरा, हारिल पक्षी की विशेषता। हमारे हरी हारिल की लकड़ी, सूरदास जी का पद है भ्रमर गीत के अंतर्गत। उनचालीसवें नंबर का प्रश्न देखो, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की कविता उत्साह है, आह्वान गीत है। ये युवकों को, कर्मवीरों को एक नया जोश के साथ में काम करने का आह्वान करता है। तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की कविता उत्साह एक आह्वान गीत है। इसका जो उत्तर है वो एक नंबर है, वो सही विकल्प उत्तर है यहाँ पर। और अब है अपने चालीसवें नंबर का प्रश्न, मेरे संग की औरतें संस्मरण में लेखिका मृदुला गर्ग का घर का नाम क्या था? इनका घर का नाम था उमा। नाइन्थ की कक्षा में इनका पाठ है और उस पाठ में ये बात लिखी गई है। विद्यार्थियों, इस प्रकार से अपने आज जो पेपर संपन्न हुआ STSE का, राज्य स्तरीय प्रतिभा खोज परीक्षा का, उसमें हिंदी दसवीं स्टैंडर्ड के ये 40 प्रश्न पूछे गए और ये जो 40 प्रश्न है इनका सॉल्यूशन इस वीडियो के माध्यम से हमने देखा है। मैं आशा करता हूं कि आप सभी ने ये पेपर बहुत अच्छे तरीके से किया होगा और सभी इसमें सफलता प्राप्त करोगे।
Hello dear students, how are you? Myself Nishant Agarwal, lecture English in KVM school Sikar, आपका स्वागत करता हूं। प्यारे बच्चों, जैसा आज STSE का अपना पेपर लगा है तो उसमें इंग्लिश के 40 क्वेश्चंस आपने करके देखे होंगे, तो 40 क्वेश्चंस जो हैं उसका अपन अभी पेपर सॉल्यूशन करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहली बात, there are 40 question in this paper, each question carries 1 mark. तो 40 क्वेश्चंस आपने, अ, अटेम्प्ट किए हैं और अभी अपन पेपर डिस्कशन करने वाले हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके सामने स्क्रीन पर, अ, आर बुक्स। तो यहाँ पे इसने पूछा है कि कौन सा प्रोनाउन जो है वो हम यहाँ पर फील करेंगे। तो प्यारे बच्चों, जब हम ये कहते हैं कि ये बुक्स हैं तो हम डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन की बात कर रहे हैं, हम संकेत कर रहे हैं। तो दिस, दैट, दीज, इट, अगर हम बात करें बुक्स की तो बुक्स क्या है यहाँ पे? प्लूरल है, प्लूरल है कि नहीं है? तो यहाँ पर दिस और दैट की तो बात हो नहीं सकती, क्योंकि दिस और दैट की बात हम कहाँ करते हैं? सिंगुलर के साथ। और यहाँ पर क्या दे रखा है? इट, इट भी नहीं हो सकता। तो यहाँ पर हम बात करेंगे कि these are the, these are books, ठीक है। तो फर्स्ट का आंसर होगा दीज। हम बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की। तो there is milk in the glass, you can make only a cup of tea. मतलब यहाँ पर इस क्वेश्चन के अंदर आपसे डिटर्मिनर्स की बात हो रही है कि कौन सा डिटर्मिनर इसमें भरा जाएगा। तो अगर हम बात करें यहाँ पर क्या दे रखा था? मिल्क दे रखा था। क्या दे रखा था? मिल्क। तो मिल्क जब दे रखा है इसका मतलब ये है कि अनकाउंटेबल नाउन से, जो अनकाउंटेबल नाउन, अ, इसके पहले, अ, डिटर्मिनर जो है वो आएगा। अनकाउंटेबल नाउन से पहले जो डिटर्मिनर है वो फ्यू नहीं हो सकता क्योंकि ये काउंटेबल है, मैनी नहीं हो सकता क्योंकि ये सब काउंटेबल से पहले आते हैं। अब यहाँ पर क्या दे रखा है? ए लिटिल। तो ए लिटिल क्या है? अनकाउंटेबल नाउन से पहले आने वाला एक डिटर्मिनर है। दूसरा अगर हम मीनिंग भी देखें तो वहाँ पर ग्लास में कितना दूध है कि आप एक कप चाय बना सकते हैं, तो मतलब थोड़ा सा little, a little, the little में हम बात करें ए लिटिल की तो किसके लिए यूज होता है? सम के लिए हम यूज करते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, बुक्स आर, बुक्स कहाँ होती है भाई? ऑफ टू हो नहीं सकता, इन द बैग, बैग के अंदर। फोर्थ क्वेश्चन है, Mohit has been suffering fever since last night. Last night से मोहित जो है वो फीवर सफर कर रहा है, तो इसका मतलब क्या है? फ्रॉम आएगा, किससे fever, fever suffering from fever, यानी किससे वो परेशान है? फीवर से परेशान है। फिफ्थ क्वेश्चन है, राजू प्लेज फ्लूट। फ्लूट यहाँ पर क्या है? एक इंस्ट्रूमेंट है। क्या होता है इंस्ट्रूमेंट? और एज वी नो कि इंस्ट्रूमेंट से पहले we use the as a article, तो यहाँ पर इस क्वेश्चन के अंदर हम भरेंगे द। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें तो Mohan is, Mohan father is MLA. MLA is here, if we pronounce it then we sound here A. M, M, what I am saying, M, it's mean, uh, sound of here is a vowel, so we write here N. So the Mohan's father is an MLA. हाँ, seventh question is there, that was Ramesh father you meet yesterday. Yes, यहाँ पे अपने को प्रोनाउन भरना है, जो फादर यहाँ पर क्या दे रखा है? नाउन, और यू भी यहाँ पर क्या दे रखा है? नाउन। ब्लैंक के बोथ साइड में अगर अपने को नाउन दे रखा हो तो हम यूज करते हैं होम का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पेन इज दिस, तो यहाँ पर पेन किसका पेन, तो यहाँ पे अपन बात करें रिलेटिव प्रोनाउन की, तो यहाँ हो जाएगा whose, whose pen is this. Next question है Mohan and Sohan always to school together. देखो यहाँ पर क्या दे रखा है ऑलवेज, जब whenever always is given in sentence like always, every day, every month, तो अपन यूज करते हैं फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब का, ठीक करके आए हो ना। नेक्स्ट है once there was a king, simple, once there was a king. Next question आपका the teacher English at this time, at this time in present continuous tense है आपका, और प्रेजेंट कंटिन्यूस का फॉर्मूला क्या होता है, is M R plus first form plus I N G. Next question है Ram was sleeping while Mohan, जब वाइल दे रखा हो तो वाइल से पहले was were plus first form plus I N G दे रखी हो, क्या दे रखी हो, was were plus first form plus I N G, तो उसके बाद भी was were plus first form plus I N G आता है, इसका मतलब हो जाएगा was reading a book, Mohan was reading a book, ये रहा, ठीक है। नेक्स्ट है राजू है टुमारो, क्या दे रखा है यहाँ पे एडवर्ब टुमारो, जब टुमारो दे रखा हो तो आपने पढ़ा है कि करेक्ट फॉर्म में will shall plus first form of verb आती है, तो will shall plus first form of verb. 14 number question है he after he had eaten his food, तो यहाँ पर क्या दे रखा है आफ्टर, आफ्टर के बाद में हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म दे रखी हो, इसका मतलब आफ्टर से पहले सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब आती है, क्या होता है स्लीप की सेकंड फॉर्म स्लेप्ट। नेक्स्ट है 50 number question, Ram Shyam were present in the party, यहाँ पर अपने से क्या पूछा है कि कौन सा इसमें कनेक्टर आएगा, कौन सा, अ, कंजक्शन आएगा। तो जब ये कंडीशन भर रही हो, वर दे रखा हो, क्या दे रखा है वर, तो इधर और आ नहीं सकता, ठीक है, टू टू का प्रयोग हो नहीं सकता, ये लास्ट में होगा, बोथ एंड हो सकता है पर नीदर नॉर नहीं हो सकता, सिंगुलर्स के साथ होते हैं ये, किसके साथ होते हैं सिंगुलर, यहाँ पर सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब हो तब हम सोच सकते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या दे रखी है <coughs> प्लुरल दे रखी है, तो बोथ एंड का यूज होगा। नेक्स्ट है राकेश इज, राकेश इज, राकेश इतना छोटा है कि कार ड्राइव नहीं कर सकता, Rakesh is too young to drive a car, ठीक है। नेक्स्ट है the clerk and the cashier, yesterday दे रखा है तो पास्ट आएगा, पास्ट का क्या आ सकता है बोथ, तो वर आएगा क्योंकि इज एम आर सिंगुलर्स के साथ आते हैं। Slow and steady win the race, जो स्लो और स्टडी चलते जाते हैं वही विंस करते हैं, एक आपको पता है <coughs> क्या है ये, एक wins, slow and steady wins the race.
Mukesh said I want to become a car mechanic. देखो इसका क्या बनाना है, इनडायरेक्ट स्पीच बनाना है। तो Mukesh said I want to become a car driver, मैं कार ड्राइवर बनना चाहता हूं, तो सैड बदल जाएगा टोल्ड में, फर्स्ट फॉर्म बदल जाएगी सेकंड फॉर्म में, तो यही इसका सही है, बाकी तो ये हो नहीं सकता, ये नहीं हो सकता। और इसमें, uh, wanted to become, uh, wanted to, sorry, said नहीं हो सकता, तो सैड को बदलेंगे टोल्ड में और वांटेड, तो इसमें सेकंड आंसर सही है। The teacher said the sun rise in the east, universal truth है, तो वैसा का वैसे आ जाता है, बस सैड बदल देते हैं, सैड नहीं बदलते। The teacher said that the sun rises in the east. 20 number question आपका 21 है। They have build a house, क्या करना है इसका, पैसिव बनाना है आपको, तो ए हाउस सिंगुलर है तो has plus been plus third form of verb built. अब देख लो ये सेंटेंस कौन सा है इसमें, a house has been built. Second, Ramesh wrote a letter, तो क्या होगा इसका, ए लेटर इज नहीं है, is was, sorry was, second form of verb दे रखी है तो was plus third form of verb, यानी इसमें कौन सा आंसर सही होगा, third, a letter was written by Ramesh. अगला है आपको 23, you have written the letter, क्या करना है अपने को, क्वेश्चन टैग बनाना है। क्या बनाना है, क्वेश्चन टैग। क्वेश्चन टैग के लिए क्या होता है कि जो अपने को हेल्पिंग वर्ब दे रखी होती है, उस क्या दे रखी होती है, हेल्पिंग वर्ब, उसके साथ अपन किसका यूज करते हैं, नोट का, प्लस क्या लगाते हैं, सब्जेक्ट। अब देख लो इसमें कौन सा है आपका, हैवंट, सब्जेक्ट क्या है, you, for. नेक्स्ट है Sita is singing a sweet song, फिर वही क्वेश्चन टैग, तो is am are plus not plus subject क्या है यहाँ पर, शी, तो हो जाएगा इजंट शी, कौन सा इसमें, इजंट she single, number 1, ठीक है। नेक्स्ट है हेट, नफरत करना, तो नफरत का क्या होता है, प्यार करना, तो लव। डाइवर्ट होता है हटा देना किसी को, ठीक है, सेपरेट करना, डाइवर्ट करना, विल करने के बजाय। कन्वर्स भी क्या होता है, किसी को हटा देना, ये पढ़ने पड़ेंगे आपको, अपोजिट होता है उसका। लेबर, लेबर का मतलब क्या होता है, लेबरियस, हार्ड वर्किंग पर्सन, जो लेबर करता हो। एक पोएम आपकी रेन ऑन द रूफ, ये किसने लिखी है भाई, <coughs> जॉन कीट्स ने नहीं की, पीबी शैली की बात हो रही है, डब्ल्यू बी यीट्स नहीं है, कॉट्स किने है। नेक्स्ट है माई चाइल्डहुड, माई चाइल्डहुड किसकी स्टोरी है, मेरा बचपन, ये अब्दुल कलाम की है भाई, ये सिंपल सा आंसर है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट है poem the lake I shall in fish free, ये जो है पीस एंड ट्रैंक्विलिटी की बात करती है poem. The snake and the mirror is humour story about a, जो स्नेक एंड मिरर है कि ह्यूमर स्टोरी है किसकी है, इसमें डॉक्टर भी है, सांप भी है, मिरर भी है, अबाउट ऑल these सारे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका संतोष यादव, जो कि ये पास में ही है, संतोष यादव शायद ये झुंझुनू की रहने वाली है, खाचरियावास सीकर में पड़ता है आपके, बामनवास भी सीकर का ही है, लुनियावास भी यहीं का है, जोनियावास में है भाई ये, जोनियावास झुंझुनू का एरिया कोई, जीके का क्वेश्चन है एक तरह का ये।
<clears throat> What is, where is Pashupatinath temple? Pashupatinath temple कहाँ है भाई? काठमांडू में। The meaning of crest in the lesson a letter to God. Crest होता है कलंगी, सबसे ऊपर, मतलब टॉप ऑफ ए हिल, ठीक है। The dust of snow is written by, dust of snow लिखी है रॉबर्ट फॉरेस्ट ने, ये पोएम है आपकी dust of snow. His first flight किसके ऊपर है? यन सीगल, एक समुद्री पक्षी के ऊपर है ये जो कहानी है, हिज फर्स्ट फ्लाइट, ठीक है। नेक्स्ट है स्ट्रोलिंग मीन होता है इधर उधर चलना, मतलब वॉकिंग करना। नेक्स्ट है लिस्टलेस होता है बेचैन होना, एनर्जी इनमिनेट तो हो नहीं सकता, बेचैन होना मतलब विद नो एनर्जी और इंटरेस्ट। नेक्स्ट है Coorg is famous for its, Karnataka का प्लेस है कुर्ग और काफी फेमस एरिया है। क्यों? क्योंकि वहां पर मसाले और जो जंगल हैं, बरसाती जंगल हैं, वो सबसे ज्यादा पाए जाते हैं। कर्नाटक का एरिया है कुर्ग, खूब, खूबसूरत एक जगह है। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है आपका, where are tea gardens found in India? सब जानते हो चाय के बागान आसाम में ही हैं। तो इस तरह से अपने फोर्टी क्वेश्चंस की डिस्कशन कर ली है, ठीक है। और आई होप कि ज्यादा से ज्यादा आपका अच्छे से अच्छा एग्जाम गया होगा।